पाकिस्तान के कप्तान बाबर आजम इन दिनू पाकिस्तान सूपर लीग 2023 में खेल रहे हैं बाबर आजम PSL में इस सीजन में पेशावर जलमी की कप्तानी कर रहे हैं पिछले सीजन तक वो कराची किंग्स टीम का हिस्सा थे बाबर का कराची किंग्स के साथ पिछला सीजन बिलकुल अच्छा नहीं रहा था कराची किंग्स पिछले सीजन में 9 मैच हार गया था पेशावर जलमी और इसलामबाद युनाइटेट के बीच PSL का मैच गुरुवार को खेला गया जिसके बाद प्रेस कॉंफरेंस में बाबर ने रिपोर्टर्स के सवालों के जवाब दिये उनका एक जवाब खूब वारल हुआ है और इस जवाब को सुनकर आपको रोहिच शर्मा की याद जरूर आ जाएगी दरसल एक रिपोर्टर ने बाबर से कराची किंग्स को लेकर सवाल किया और कहा कि पिछली सीजन में माना जा रहा था कि कराची किंग्स आपकी वजह से हारा और इस सीजन में आप नहीं है टीम के साथ तो टीम जीतेगी लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं कराची किंग्स के साथ क्या गरत हो रहा है इस पर बाबर ने जवाब में कहा मैं कराची किंग्स का कोच थोड़ी हूँ पिशावर जलमी को लेकर सवाल करिए रोहित शर्मा ने इसी तरह का एक जवाब दिया था 2019 वर्ल्ड कप के दौरा भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ शांदार जीत दर्च की थी और रोहित शर्मा ने तब 140 रनों की पारी खेली थी उस मैच के बाद प्रेस कॉन्फरेंस में एक पाकिस्तानी रिपोर्टर ने रोहित शर्मा से कहा था कि वो पाकिस्तानी बल्लेबाजों को क्या सलाह देना चाहेंगे इस पर रोहित ने मजाग करते हुए कहा कि अगर पाकिस्तान का कोच बना तो जरूर बताऊंगा अभी क्या बता सकता हुए